नमस्कार में उप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है MX Player की दमदार वेब सीरीज आश्रम आपको भी याद होगी जिसमें बॉलिवुड के मशूर अभिनेता बॉबी देल की आक्टिंग की खूब वहवाही हुई थी साथी सीरीज को लेकर काफी कॉंट्रुवर्सी भी देखने को मिले थी लेकिन जैसा आपको भी पता है कि जितनी जादा कॉंट्रुवर्सी उतनी जादा पॉपुलारिटी और ऐसा ही कुछ इस वेब सीरीज के साथ भी हुआ है यही कारण है कि अब इस सीरीज का तीसरा पार्ट जिल्द ही आने वाला है जिसका बेसबरी से इंतजार कम से कम वो फैंस तो जरूर कर रहे हैं जिन्होंने आश्रम देख रखी है लेकिन इस सीरीज में इस बार बिहार के लिए भी बेहद ही खास होने वाली है क्योंकि इस बार आश्रम के तीसरे सीरीज में बिहार के लाल कमाल करने वाले हैं एमेक्स प्लेयर की दमदार वेब सीरीज आश्रम तीन में बॉलिवुट के मशूर अभिनेता बॉबी देवल के साथ इस बार बिहार के लाल अमित रंजन नजर आने वाले हैं अमित बिहार के शेक पुरा जुले के बरभीगा गाव के रहने वाले हैं फिलाल उनका पूरा परिवार पटना के अटलपत स्थित प्रफेसर कॉलनी में रहता है आगामी 3 जून को MX Player की ये वेब सीरीज रिलीज होने वाली है इस वेब सीरीज के दो सीजन पहले ही रिलीज हो चुके हैं दोनों ही सीजन को लोगों ने खुब पसंद किया था मीडिया में चल रही खबरों के अनसार अमित रंजन इस वेब सीरीज में बेहद एहम भूमिका में नजर आने वाले हैं अमित इस वेब में IB के अंडर कवर एजेंट का किरदार भी निभा रहे हैं जो धोंगी बाबा के आश्रम में मेडिकल विभाग में एक डॉक्टर के असिस्टेंट बन कर जाते हैं अंदर से सारी खूफिया जानकारी अपने IB को देते हैं इस दोरान अमित को बाबा के आश्रम में काम करने वाली अनुरिता ज्छा जो इस वेब सीरीज में कविता का रोल कर रही है उनसे प्यार हो जाता है फिर दोनों मिलकर अंदर की खूफिया जानकारी बाहर पहुचाते हैं इस वेब सीरीज के हर एपिसोड में अमित रंजन नजर आने वाल हैं हाली में एक मीडिया हाउस से बातचीत के दोरान अमित ने बताया कि उन्होंने अपने करियर की शुरवात मौरे टीवी पर आने वाले शो हा मैंने भी प्यार किया से किया था जिसके बाद उन्होंने कई शॉर्ट फिल्म भी की लेकिन उन्होंने कहा कि जब मैं आश्रम जैसे वेब में काम करने लगा तो मुझे एक अलग पहचान मेरी लोगोंने मुझे जाना मुझे काफी खुशी हुई कि मैं इस तर के वेब सीरीज में काम कर पाया वहीं बॉबी देव के साथ काम करने का अनुभव साज़ा करते वे उन्होंने बताये कि बॉबी देव बॉलिवुट के इतने बड़े अभिनेता है उनके पिता धरमेंद्र भी बॉलिवुट की हस्तियों में से एक है मैं बॉबी देव को बचमन से टीवी पर देखता आ रहा था लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा कि एक दिन साथ में स्क्रीन शेयर करूँगा लेकिन ये सच हुआ और मैं साथ में काम करने लगा ये मेरे लिए अलग अनुभव था घरवालों को जब पता चला कि मैं धरमेंद्र के बेटे के साथ काम कर रहा हूँ वो फूले नहीं समा रहे थे मैंने जब करियर के शिरवात की थी तो मेरे परिवार वालों को ये फील्ड सुरक्षित नहीं लग रही थी मगर अब परिवार वाले भी खुश है और सपोर्ट कर रहे हैं महीं बिहार से निकले डारेक्टर प्रकाजशा की बात करते वे उन्हा ने कहा कि प्रकाजशा मेरे आइडियल है उनके साथ काम करना बेहद ही खुश्मा पल रहा मेरे लिए मैं उनके संग्रक्षन में काम करके बहुत कुछ सीखा हूँ और आगे भी सीखना चाहता हूँ प्रकाजशा की डांट मुझे आश्यरवाज जैसी लगती है जिसके बाद अब हम भी यही उमीद कर रहे हैं कि अमित रंजवन अपने इस नए किरदार से लोगों को लुभाने में कामियाब रहे उनके इस नए किरदार की चर्चा होती रहे और उनके आक्टिंग करियर में इसके बाद एक नई उच्छाल भी देखने को मिले अमित रंजवन के उच्छवल भविश्री की हम भी कामदा करते हैं इसके साथ ही आज के स्वीरों में बस इतना ही तब तक हे लिए धन्यवाद